तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम खेलने जा रहे हैं granny chapter two. तो चलो यार जल्दी से शुरू करते हैं आज का एक गेम प्ले। चलो तो यार प्ले पे क्लिक कर देता हूँ, डिफ़िकल्टी देखते हैं ईजी कर देता हूँ चुपचाप से। और अभी यहाँ पे हमें ग्रैनी ग्रैंडपा या फिर दोनों चाहिए, तो मुझे दोनों चाहिए, ठीक है। तो मैंने दोनों पे सेट कर दिया, ठीक है, ओके। और क्वालिटी मैं हाई पे सेट कर देता हूँ हमेशा की तरह। चलो तो अभी स्टार्ट करते हैं आज का गेम प्ले। ओके तो डे वन। चलो तो यहाँ पे हमें पाँच मौके मिलेंगे वैसे तो। तो डे वन शुरू हो चुका है आज अपना। और ये वो जगह है जहाँ पे ग्रैनी और ग्रैंडपा ने मुझे मतलब बंद किया हुआ है। एक छोटा सा कमरा है और थोड़ा मुझे मतलब ऐसा दिखाई दे रहा है गंदा गंदा सा। तो चलो यार अभी जल्दी से यहाँ से निकलते हैं और मतलब सारा सामान कलेक्ट करते हैं, जल्दी से चोरी करते हैं मतलब इनके घर में। तो यार इसको ओपन करके देखता हूँ मैं, कुछ भी नहीं है, खाली है, ये भी खाली है। और यार इधर से ग्रैंडपा आ रहा है, जल्दी से भागो यार, मतलब इतनी जल्दी ही मुझे दिखाई दे गया ग्रैंडपा यार, मतलब बुड्ढा अभी तो घूम रहा है मतलब घर में। चलो तो वैसे वो मुझे पकड़ नहीं पाएगा यार, हम भी बहुत अच्छे चोर हैं यहाँ के। चलो तो यहाँ पे ना ग्रैनी हमें कुछ नुकसान पहुँचा सकती है ना ग्रैंडपा, क्योंकि इसके अंदर कोई भी नहीं आ सकता है। तो उधर से देख लो ग्रैनी आ रही है अभी। अभी जब ये दोनों चले जाएंगे ना उसके बाद हम लोग फिर से मतलब बाकी सामान भी देखेंगे बाहर निकलने का। तो ये देखो ग्रैनी जा रही है, तो ग्रैनी गई और ग्रैंडपा बाहर आ गया। यार ये चल क्या रहा है यार, मेरा समझ में नहीं आ रहा यार, कुछ करने भी देंगे या नहीं। चलो तो यार अभी बुड्ढा उधर की साइड में जा रहा है, तो एक बार मैं इसको ओपन करके देखता हूँ, कुछ भी नहीं है, खाली है। यहाँ पे एक पिक्चर पड़ी हुई है बस। चलो तो ये तो याद रहेगा कि एक पिक्चर है यहाँ पे, बाकी आइटम ढूंढते हैं अब हम लोग। तो ये आ गया हूँ मैं ग्रैनी ग्रैंडपा के बेडरूम में, और यहाँ पे इसको ओपन करके देखता हूँ, खाली है, ये भी खाली है। नहीं नहीं यार उसमें कुछ ना कुछ है, अभी बाद में देखूंगा क्या है। ये भी खाली है, ये भी खाली है और ये भी खाली है। अब मैं बार बार में घूम के इसलिए देख रहा हूँ यार, ना ग्रैनी ना ग्रैंडपा, मतलब कुछ भी कोई भी आ सकता है। तो हैंड व्हील था वो। चलो तो अभी इस डोर को ओपन करते हैं, वापस से नीचे चलते हैं। अब नीचे देखते हैं तो यहाँ पे एक और पिक्चर मुझे दिखाई दे गई है, तो मतलब दो पिक्चर मिल चुकी है। व्रेंच मिल चुका है यहाँ पे, तो चलो व्रेंच अपने बहुत काम आएगा यार। तो इसको ओपन करके देखता हूँ, खाली है। चलो अब यहाँ पे अभी तक ये है, इसको भी मैं एक बार देख लेता हूँ, कुछ मिल जाए तो अच्छी बात है। तो ये हेलीकॉप्टर मैनुअल भी मिल चुका है, लेकिन अभी मुझे पक्का पता नहीं है कि मैं हेलीकॉप्टर से भागूंगा यहाँ से या फिर बोट से या फिर डोर से, ठीक है ना। मतलब तीनों ऑप्शन है इसमें, और तीन में से कौन से से भागूंगा अभी तक बिल्कुल भी मैंने सोचा नहीं है। मतलब जो सामान मुझे मिल जाएगा उसी से भाग लूँगा मैं यहाँ से। चलो तो दोस्तों अभी मैं यहाँ पे आ चुका हूँ नीचे की साइड में, देख लो यार एक मतलब काफ़ी छोटी जगह बेसमेंट के जैसे है यहाँ पे। और यहाँ पे एक पिक्चर पड़ी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है ये बाद में देखेंगे यार जो कुछ है। चलो तो यार यहाँ पे स्टन गन मिल चुकी है मुझे, और पिक्चर को मैंने यहीं पे रहने दिया है फ़िलहाल, क्योंकि यार देखो स्टन गन अपने काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। अब मैं एक बार ग्रैनी और ग्रैंडपा को बुलाता हूँ और उन्हें बेहोश कर देता हूँ स्टन गन से।
तो चलो यार दोस्तों अभी आवाज़ तो कर दी है, लेकिन अभी तक ना ग्रैनी आई ना ग्रैंडपा, लेकिन अभी मुझे यहाँ पे रुकना पड़ेगा। जब तक उन्हें एक बार बेहोश नहीं कर देंगे ना तब तक हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। तो थोड़ी देर वेट करता हूँ यार मैं, अभी तक तो कोई नहीं आया है। ओके ओके यार मैं आगे बढ़ रहा था, अगर थोड़ा सा और आगे हो जाता तो आज ग्रैनी मतलब मार देती यार मुझे सच में। तो दोस्तों यहाँ पे एक मिस्टेक कर दी मैंने, मैंने ग्रैनी पे फायर तो किया लेकिन मैंने हेडशॉट लगाने की कोशिश कर दी, और यही बात मेरे समझ में नहीं आई कि ये ना पबजी है ना लास्ट डे रूल्स है, तो इसीलिए क्या है कि हेडशॉट तो नहीं लग पाया, उल्टा अपनी जो एमओ है वो और उधर जाके गिर गई है। तो चलो यार अभी ग्रैनी चल ही गई है तो मैं फटाफट से अपनी एमओ उठा लेता हूँ यार। चलो तो एमओ आ चुकी है मेरे पास में, और इस बार कोई गलती नहीं होगी यार। दोबारा से आवाज़ करता हूँ और ग्रैनी को वापस बुलाता हूँ, और इस बार कोई हेडशॉट नहीं लगाएंगे यार। समझ में आ चुका है कि ये कोई पबजी नहीं है। चलो तो इसको तो बेहोश कर दिया है, अब मैं अपनी एमओ उठा लेता हूँ। चलो तो एमओ भी आ गई है, लेकिन यार अभी ये देख लो ग्रैनी बीच में फंस गई है यार। अब मैं सोच रहा हूँ एक बार ग्रैंडपा को भी यहीं पे बुला लेते हैं, उसको भी ख़त्म कर देते हैं, मतलब कि बेहोश कर देते हैं। तो ऊपर जाने का रास्ता नहीं मिल पा रहा यार, मतलब उस बुड्ढे को तो वैसे भी बाहर ऊपर भी ढूंढ सकते हैं, लेकिन ये बीच में फंस गई है। हो सकता है यार शायद मिल जाए रास्ता, देखिए कोशिश करता हूँ एक बार मैं। मतलब इसको मैंने गलत जगह बेहोश कर दिया यार, यही चक्कर पड़ गया और मैं अब मतलब नीचे फंस गया। तो वैसे निकल सकता हूँ। ओके तो यार चलो निकल गया हूँ फाइनली। और अब देखते हैं यार कहाँ पे है वो बुड्ढे, कहाँ पे है तू? चलो तो इसमें भी कुछ भी नहीं है वैसे, मतलब बुड्ढे को ढूंढते ढूंढते कुछ सामान भी चेक कर लेना चाहिए यार। तो ये देखो यार यहाँ पे ग्रैंडपा आराम से सो रहा है। तो चलो यार सोते हुए को मैंने बेहोश कर दिया है, और इसके पास हमें मिल चुकी है सिक्योरिटी की, जो कि इसके गले में थी। तो अभी मैं वापस अपनी स्टन गन उठा लेता हूँ। चलो तो यहाँ पे क्या है? ओके तो कुछ भी नहीं है यार, मुझे ऐसा लगा कि यहाँ पे भी कुछ ना कुछ है। तो यहाँ पे एक पिक्चर भी पड़ी हुई है जो पहले मैंने देख ली थी यहाँ पे, लेकिन यार अभी मैं अपनी एमओ नहीं उठा पा रहा हूँ यार। ये मतलब ग्रैंडपा ऊपर जाके पड़ गया है उस एमओ के ऊपर। चलो तो अभी वापस मिल चुकी है, सरका दिया मैंने ग्रैंडपा को। तो अभी जल्दी से चलते हैं ऊपर, और ऊपर देखता हूँ अब मैं जल्दी से यार। यहाँ पे मैंने स्टन गन डाल दी है, अब याद रहेगा मुझे स्टन गन का। चलो तो अभी सिक्योरिटी की लेकर जाता हूँ जल्दी से यहाँ पे जो सिक्योरिटी रूम है उसमें। तो यहाँ पे ये क्या है? ओके स्पार्क प्लग मिल चुका है हमें, जो बोट में लगता है। ठीक है समझ में आ गया आपने, इतना तो मुझे पता है कि यार ये बोट में लगता है। तो अभी ऊपर चलते हैं।
अब यार ग्रैनी और ग्रैंडपा का जो ये घर है ना, कुछ ऐसी मतलब ऐसा बना हुआ है बिल्कुल भूल भुलैया टाइप का, तो कई बार भूल भी जाता हूँ। तो ये है बोट की, चलो तो यार बोट की भी मिल गई है और स्पार्क प्लग भी मिल चुका है, ठीक है। तो मतलब है जो बोट है उसकी दो चीज़ें हमें मिल चुकी है, तो लग रहा है ऐसा ही है कि मतलब हम बोट से भाग सकते हैं। कुछ सामान और ढूंढने पड़ेंगे अभी हमें, जैसे कि एक तो गैसोलीन है, तो यहाँ पे तो ये पिक्चर है, पिक्चर को लेकर जाता हूँ यहाँ पे सिक्योरिटी रूम में, इसमें डाल देता हूँ ताकि हमें सारा सामान याद रहेगा यार। चलो तो स्टन गन वापस से उठा लिए। अब ग्रैनी और ग्रैंडपा कभी भी आ सकते हैं क्योंकि उन्हें लगभग थोड़ा टाइम तो हो ही गया बेहोश किए हुए। तो यह है हेलीकॉप्टर की, लेकिन यार हमें हेलीकॉप्टर से नहीं जाना है, तो इसलिए मैं तो बोट से भागने की सोच रहा हूँ, तो इसलिए उसी का सामान चाहिए हमें। तो ये भी खाली है, वापस से उधर ही चलते हैं। अब दोस्तों बिल्कुल बिना कोई आवाज़ किए हुए जाऊंगा इस बार, क्योंकि मुझे पता है अब ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई एक ज़रूर आ चुका होगा यहाँ पे। तो चलो अभी फ़िलहाल तो यहाँ पे कोई भी नहीं है यार, तो जल्दी से अपना काम शुरू करते हैं। यहाँ पे भी और सामान देखते हैं। उधर से यार मुझे ऐसा लगा किसी की परछाई आई, तो ग्रैनी या ग्रैंडपा कोई ना कोई है, तो उन्हें बुलाते ही इधर की साइड में, फिर वापस बेहोश कर देंगे एक बार। चलो तो यार ग्रैनी आ गई है, देख लो। मतलब जो मेरा शक था ना, मुझे परछाई दिखी थी, वो बिल्कुल सही था। तो चलो एमओ यार नहीं आई। अबे यार ये होता क्या है हमेशा यार, मतलब देखो अब ग्रैनी एमओ पे आके सो गई है। चलो तो एमओ मिल चुकी है, अब चलते आगे और देखते हैं ग्रैंडपा कहाँ है। ओके तो आओ भाई साहब, आप ही का इंतज़ार था, आपको भी एक बार बेहोश कर देते हैं ताकि हम अपना काम जल्दी से कंप्लीट कर लें। तो अभी स्टन गन को मैंने यहाँ पे रख दिया है वापस से, और इनको ओपन करके देख लेते हैं, कुछ भी नहीं है इसमें भी, कुछ भी नहीं है इसमें। तो यार दोस्तों गैसोलीन मिल चुका है हमें, जो बोट में काम आएगा। तो गैसोलीन को जल्दी से लेकर चलते हैं अब नीचे। चलो तो यहाँ पे सीढ़ी में फेंक दिया है मैंने इसको, ताकि बाद में मैं जब जाऊँ नीचे की साइड में तब मुझे ये आराम से मिल जाए, क्योंकि बोट भी नीचे ही है, तो इसलिए वहाँ से भागने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अभी स्पार्क प्लग उठा लेता हूँ मैं, और स्पार्क प्लग भी सीधा डायरेक्ट नीचे ही फेंक देता हूँ सीढ़ी में, ताकि वहीं की वहीं मतलब हम अपना सारा काम करते रहे। चलो तो स्पार्क प्लग वैसे ऊपर ही गिर गया यार, वो नीचे सीढ़ी में नहीं गया, लेकिन बाद में देख लेंगे उसे, वहाँ पे तो छोड़ ही आया मैं उसको वैसे।
अब उठा लेते हैं अपनी स्टन गन। और अभी वैसे मुझे पता है ग्रैनी और ग्रैंडपा तो नहीं आएंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक दिक्कत मेरे साथ में ये हो गई कि मुझे बोट की मिली तो थी शुरू में, लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने उसको कहाँ पे रख दिया यार भूल के। तो अभी मैं वही ढूंढ रहा हूँ यार हर तरफ जाके कि मतलब कहीं पे मुझे मिल जाए मिल जाए मिल जाए, लेकिन वो मिल नहीं रही है यार। अगर बोट की मिल गई तो फिर समझ लो सब कुछ काम अपना कंप्लीट हो चुका है, लेकिन बोट की ना जाने मैंने कहाँ पे रख दी यार। और मुझे ऐसा याद भी आ रहा है कि मुझे शुरू में दिखाई दी थी बोट की। तो यार यहाँ पे ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई भी नहीं है। ओके कोई भी नहीं है, तो जल्दी से आगे चलते हैं। तो यार एक बार मैं आवाज़ कर देता हूँ क्योंकि मुझे डर लग रहा है कि बीच में ग्रैनी या ग्रैंडपा आके मार सकते हैं मुझे। लेकिन यार अभी आवाज़ तो कर दी लेकिन कोई भी नहीं आया है, और अभी मुझे कोई परछाई भी दिखाई नहीं दे रही है। परछाई तो दिखाई दे रही है वैसे, लेकिन वो किसी और चीज़ की भी हो सकती है। तो यार दोबारा फिर से आवाज़ की है मैंने, देखे देखते अब कोई आता है या नहीं। ओके तो यार ग्रैनी आ गई, मतलब कि इतना टाइम तो हो चुका था इन्हें बेहोश किए हुए कि मतलब ये वापस से जिंदा हो चुके थे। तो यार मैं अपनी एमओ उठा लेता हूँ जल्दी से, मतलब फिर ग्रैनी मतलब ऊपर आके पड़ जाएगी इसके। चलो तो अभी एक बार फिर से आवाज़ करता हूँ और ग्रैंडपा को बेहोश कर देता हूँ मैं। अब मुझे पता है बुड्ढा भी यहीं कहीं से निकल के आएगा इसी डोर से। अब दोस्तों देखो कि मतलब रिस्क लेना ठीक नहीं है, तो अपने पास में पाँच मौके थे और पाँच मौके अभी भी है, तो इसलिए मैं क्या है मतलब बुड्ढे को एक बार बेहोश कर देता हूँ ताकि अपना काम और आसान हो जाए। चलो तो दोस्तों मैंने अपनी एमओ भी उठा ली है और स्टन गन को वहीं पे छोड़ दिया है, और अब हम लोग चलते हैं जल्दी से ऊपर, क्योंकि अभी एक काम और है कि हमें पिक्चर लगानी है, पिक्चर ऑफ फेस। तो अभी दो तो मुझे मिल गई थी लेकिन अभी और बाकी है, और एक अभी तक मुझे बोट की भी याद नहीं आ रही कि कहाँ पे है यार, रख के ना जाने कहाँ पे मैं भूल गया। तो इधर की साइड में देखते हैं यहाँ पे क्या है, क्रोबार है। ओके तो यहाँ पे तो पिक्चर लगानी है, सही है, मुझे समझ में आ गया, यहाँ पे तो पिक्चर लगा देंगे। लेकिन यहाँ पे देख लो ये दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे सिक्योरिटी की है। ओके नीचे के साइड में सिक्योरिटी की है। तो दोस्तों चलो यार मुझे पता ही नहीं था कि यहाँ पे बोट स्टेयरिंग भी थी और वो मुझे मिल चुकी है। तो चलो अभी बोट स्टेयरिंग को जल्दी से पहले नीचे छोड़ के आते हैं, पहले तो ये काम पूरा कर लेते हैं अपना। और यहाँ पे क्या है, ओके तो यार चलो फाइनली बोट की भी मिली गई मुझे, मैंने यहाँ पे छोड़ी थी, अब जाके मुझे याद आया। जैसे मैं मतलब वो स्टेयरिंग लेके आया ना तब मुझे दिखाई दी है बोट की। तो पहले तो बोट की को ले जाके छोड़ देता हूँ मैं नीचे। चलो तो ये डाल दी मैंने नीचे, स्पार्क प्लग भी नीचे डाल दिया है मैंने। और अब हमें लाना है स्टेयरिंग, ठीक है ना, स्टेयरिंग लेकर आता हूँ मैं जल्दी से। उसके बाद में पिक्चर का भी काम करना है वैसे अभी तक।
तो पिक्चर को यहीं मैं डाल देता हूँ क्योंकि एक पिक्चर पहले से भी यहाँ पे पड़ी हुई है। तो पहले मैं जो ये स्टीयरिंग है ना इसको नीचे छोड़ के आता हूँ सीढ़ी में, ताकि मतलब अपने बोट का जो सामान है ना वो सारा का सारा तो एक बार नीचे पहुँच जाए। चलो तो ये काम तो कंप्लीट हो चुका है। अभी तक ग्रैनी और ग्रैंडपा बेहोश होंगे मुझे ऐसा लग रहा है, तो इसलिए अपना काम जल्दी जल्दी मैंने कंप्लीट भी कर लिया है यार, कोई दिक्कत भी नहीं आई है अभी तक तो वैसे। तो यार दो पिक्चर तो मुझे यहाँ पे पड़ी हुई दिखाई दे रही है बेड पे, और एक पिक्चर मैंने शायद नीचे देखी थी, हाँ ऐसा याद आ रहा है नीचे देखी थी। तो यार यहाँ पे देख लो ग्रैनी दिखाई दी मुझे, तो वापस से आ चुकी ग्रैनी, कहाँ गई? एक बार आवाज़ करके बुलाता हूँ यार मैं, क्योंकि कोई भी खतरा मोल लेना ठीक नहीं है। अब हम इतनी आगे तक आ चुके हैं और एक बार अगर जैसे गलती से किल हो गए ना तो फिर उसके बाद मतलब सब कुछ बिगड़ जाएगा, तो इसलिए मैं मौका देना ही नहीं चाहता हूँ। चलो तो यार अपनी स्टन गन मैंने उठा ली है और अभी मैं देख रहा हूँ कि ग्रैंडपा भी आ जाए एक बार यार, आवाज़ कर देता हूँ ताकि ग्रैंडपा आ जाए, उसको भी एक बार बेहोश कर देते हैं, फिर उसके बाद तो अपना बाकी काम भी कंप्लीट हो ही जाएगा इतने टाइम में। तो आ जा भाई, तेरा ही इंतज़ार था बुड्ढे। तो चलो यार बुड्ढे को भी बेहोश कर दिया और अपनी एमओ उठा लेता हूँ मैं। चलो तो एमओ उठा ली मैंने और स्टन गन को यहीं पे डाल दिए, ओके। और अब यहाँ पे क्या है, ओके क्रोबार है ये। तो दोस्तों यहाँ पे क्रोबार मुझे मिल गया है, तो एक बार ये बॉक्स ओपन करके देख लेता हूँ। तो यहाँ पे डक टेप मिल गई है जो हेलीकॉप्टर में काम आती है। वैसे मुझे अभी हेलीकॉप्टर से नहीं भागना है यार। अब दोस्तों मुझे इतना ज़रूर याद है कि क्रोबार का जो एक बॉक्स है जो क्रोबार से ओपन होता है, वो एक मेरा जो रूम था जिसमें ग्रैनी और ग्रैंडपा ने मुझे बंद कर रखा था, वहाँ पे भी है एक बॉक्स, तो उसको भी ओपन करके देख लेते हैं यार हम लोग। लेकिन वो बॉक्स कहाँ पे है मुझे याद नहीं आ रहा यार। और देखो कितना गंदा बाथरूम है यार ग्रैनी और ग्रैंडपा का। तो यार यहाँ पे था बॉक्स, मुझे याद ही नहीं आ रहा कि कहाँ पे देखा था मैंने बॉक्स। मैंने देखा तो था और वो नीचे ही था जहाँ पे मेरा रूम है, तो इधर ही कहीं होगा यार वो, एक बार मैं चेक करता हूँ। चलो तो यार मिल चुका है। और इसमें क्या मिली है, सेफ की। चलो तो सेफ की भी हमें मिल चुकी है। दोस्तों मुझे पता है कि सेफ की कहाँ काम आएगी, ये एक छोटा सा लॉकर होता है तो उसको खोलने में सेफ की काम आती है। तो ये देखो यहाँ पे आ चुके हैं हम लोग और यहाँ पे कटिंग प्लास मिल चुका है यार। अब क्या पता और क्या बोलते हैं इसको, मुझे तो इतना ही पता है यार, क्योंकि मैंने इसको रियल में भी देखा है, तो इसको कटिंग प्लास ही बोलते हैं। तो चलो यार अभी आगे का काम जल्दी से हम ख़त्म कर लेते हैं। डर भी बहुत लग रहा है यार मुझे तो। तो ये काम कहाँ आएगा यार मेरे ये समझ में नहीं आ रहा।
चलो तो पहले तो मैं अपनी गन उठा लेता हूँ यार, क्योंकि मुझे पता है कि ग्रैनी या ग्रैंडपा कभी भी आ सकते हैं। क्योंकि जितनी देर मैंने अभी मैं नीचे ऊपर हुआ था ना, काफ़ी देर लग गई मुझे। इतनी देर में ग्रैनी और ग्रैंडपा वापस से ज़िंदा हो गए होंगे, तो उनका वेट कर लेते हैं थोड़ी देर। अब वेट करके ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करना चाहिए, तो इसलिए यार मैं आवाज़ कर देता हूँ ताकि वो दोनों जल्दी से जल्दी यहाँ पे आ जाए। उनको एक बार और बेहोश करना पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है, और उसके बाद तो शायद हम इनके घर से निकल ही जाएंगे यार। वैसे काफ़ी मुश्किल है इनके घर से निकलना, लेकिन फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि यार मैं निकल जाऊँ बाहर। तो यार अभी तक तो कोई नहीं आया है, दोबारा आवाज़ कर दी। चलो तो यार ग्रैनी आ चुकी है। ओके तो बेहोश कर दिया मैंने, एमओ उठा लेता हूँ जल्दी से। और अभी ग्रैंडपा को भी एक बार बुलाना बाकी है यार। तो उधर से परछाई तो दिखाई दे रही है मुझे, हो सकता है ग्रैंडपा उधर ही हो। और देख लो मतलब जो म्यूजिक आ रहा है ना कितना डरावना आ रहा है यार इनके घर में। तो दोस्तों अभी मुझे सब कुछ मिल चुका है, लेकिन अभी तक बस एक चीज़ नहीं मिली है, वो है पैडलॉक की। तो अभी एक बार ग्रैंडपा आ जाए उसके बाद में हम पैडलॉक की भी ढूंढेंगे यार, वो कहाँ पे मिल सकती है, क्योंकि हर जगह हमने छान मारी लेकिन अभी तक पैडलॉक की मुझे कहीं पे दिखाई नहीं दी। और मतलब पहले का भी मुझे याद है, इतनी जगह मैंने देखी थी, कहीं पे भी पैडलॉक की का नाम नहीं आया। तो बस वही मिल जाए, उसके बाद में तो समझ लो हमारा काम पूरा हो चुका। तो यार ये बुड्ढा कहाँ पे है मेरे समझ में नहीं आ रहा, सो रहा है या फिर गाने सुन रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा मेरे। ओके तो यार देख लो उधर घूम रहा है वो आराम से, उसके कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा यार। यहाँ पे मैं बाहर निकलने के तरीके लगा रहा हूँ और बुड्ढा आराम से वहाँ पे अंदर घूम रहा है, और देख लो गाने चला रहा है अंदर। तो यार इतनी बार आवाज़ करती लेकिन देख लो अभी तक भी वो नहीं आया है, क्योंकि गाने सुनने में मगन हो रहा है। चलो तो अभी आया है वो। तो ओके तो मैंने इसको बेहोश कर दिया है और अब हमें पैडलॉक की ढूंढनी पड़ेगी पहले। चलो तो पहले मैं अपनी एमओ उठा लेता हूँ। तो यार फ़ोटो को भी रोकना पड़ेगा, नहीं तो एमओ मेरी नहीं मिल पाएगी मुझे। चलो तो अभी पैडलॉक की ढूंढते हैं, पहली बात तो यह है, क्योंकि जब तक पैडलॉक की नहीं मिलेगी ना तब तक अपना कोई भी काम नहीं हो पाएगा। लेकिन मुझे पता है पैडलॉक की कहीं पे भी अगर नहीं मिली ना तो फिर मुझे पता है कहाँ पे मिलेगी। तो यहाँ पे एक वो जानवर सा रहता है यार, उसको मारना पड़ेगा, उसके बाद में उसके पास से पैडलॉक की मिल सकती है हमें। तो ओके तो ये बाहर आ चुका है और अब मैं इसको भी बेहोश कर देता हूँ एक बार। चलो तो इसको बेहोश कर दिया है मैंने। और यार मेरी एमओ एमओ नहीं मिल पाएगी यार, ये इसी के ऊपर मर गया है देखो, मतलब बेहोश हो गया। चलो तो यार एमओ तो नहीं मिल पाएगी, लेकिन यहाँ पे कुछ अंदर है या नहीं इसके। ओके तो चलो यार देख लो आप लोग, मुझे पैडलॉक की भी मिल चुकी है। तो अब अपना काम समझ लो पूरा हो ही चुका है यार। अब बस कुछ काम और थोड़े बहुत बाकी है, वो कर लेते हैं जल्दी से।
लेकिन दोस्तों अभी मुझे सब कुछ संभल के करना पड़ेगा। अगर अभी जरा सी भी गलती मैंने कर दी ना तो फिर उसके बाद समझ लो अगर एक मौका चला गया तो फिर समझ लेना सारे मौके चले जाएंगे। क्योंकि ऐसा हमेशा होता है मेरे साथ में कि मतलब मैंने जितनी बार भी ये गेम खेला है, अगर एक बार मैं मारा गया ग्रैनी या ग्रैंडपा के हाथों तो फिर उसके बाद हमेशा ही फिर समझ लो चार मौके तो यूँ ही चले जाते हैं। तो चलो यहाँ पे ये हैंडल नीचे करना है, चलो तो इससे डोर ओपन हो जाएगा ताकि अपनी बोट बाहर निकल पाए। और अब मैं सारा का सारा सामान लेकर आता हूँ यहाँ पे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक बात मैं भूल गया कि मुझे स्टन गन की एमओ भी उठानी है, क्योंकि ग्रैनी कभी भी आ सकती है, आ सकती है नहीं यार, वो देखो आए गई यार और मैं मारा गया यार। चलो तो यार वैसे अपने पास में अभी तक चार मौके हैं, डे टू। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपना सारा सामान वहीं की वहीं पर ही है, बस हमें इस रूम से बाहर निकल के और फटाफट से जाना होगा। और मेरे स्टन गन कहाँ पे, ग्रैनी ने मुझे कहाँ पे मारा था यार, मुझे याद नहीं आ रहा। चलो देखते हैं यार, अभी स्टन गन मिल जाए उसके बाद मैं ग्रैनी और ग्रैंडपा दोनों को वापस से बेहोश करके और फिर अपना काम कंप्लीट करेंगे यार जल्दी से। तो दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि बाहर ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई एक है और मेरे पास में स्टन गन भी नहीं है। तो मैं सोच रहा हूँ बाहर निकलूँ या नहीं, चुपचाप से निकलता हूँ, आवाज़ बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि अगर आवाज़ कर दी तो फिर ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई भी आ सकता है। तो चलो यार अभी नीचे के नीचे मैं अपना काम पहले कर लेता हूँ जल्दी से। डोर बंद कर देता हूँ ताकि ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से किसी को भी पता नहीं चल पाए। अब यार इतना नीचे तो नहीं आएंगे ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से। चलो तो यहाँ पे स्टीयरिंग तो लगा दिए मैंने बोट के, एक काम तो अपना हो गया। चुपचाप से चलना पड़ेगा, मुझे डर ज़रूर लग रहा है कि यार ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई आ नहीं जाए। तो गैसोलीन लेके चलते पहले हम, क्योंकि बोट में इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। तो गैसोलीन कहाँ पे डालते यार, एक बार मैं देखता हूँ, क्योंकि मैंने अभी तक मतलब मैं बोट से निकला नहीं हूँ, हर बार पहले हार जाता था। तो अभी गैसोलीन क्या में जाएगा, एक बार बोट के ऊपर ही आना पड़ेगा। चलो तो अभी गैसोलीन डाल रहा हूँ मैं यार, एक बार इसकी टंकी फुल हो जाए बोट की। चलो तो ये काम अपना कंप्लीट हो चुका है। तीन बार मैंने वैसे डाल दिया यार, मैंने सोचा यार अगर कम पड़ेगा तो मैं अच्छी तरह से डाल दूँ यार इसमें गैसोलीन। अब यार यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि आवाज़ नहीं होनी चाहिए, इसीलिए अगर आवाज़ हो गई ना तो फिर ग्रैनी या ग्रैंडपा को पता चल जाएगा। अगर मैंने गैसोलीन की एक कैन नीचे फेंक दी ना तो फिर आवाज़ हो जाएगी और फिर ग्रैनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई एक ज़रूर आ जाएगा। तो चलो यार अब इसको फेंकता हूँ यहाँ पे। और मैंने बोट की उठा ली है यहाँ से, क्योंकि बोट की मैंने यहीं पे छोड़ी थी, इतना तो मुझे याद है। अभी बाकी सामान भी यहीं पर था अपना।
तो ये अच्छा हुआ यार कि मतलब हमने सारा सामान यहीं पे पहले से छोड़ दिया है। तो अब तो मुझे लग रहा है कि मतलब स्टन गन की मुझे ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो चलो अभी बोट की तो वहीं पे छोड़ दी मैंने। अब दोस्तों देखो वैसे ही डर लग रहा है और ऊपर से ये इतनी डरावनी साउंड आ रही है यार कि मतलब मैं क्या बताऊँ यार। ओके तो यार यहाँ पे ग्रेनी आ चुकी है। अब यार मैं सोच रहा हूँ कि वो नीचे नहीं आ जाए, बस मैं छुप जाता हूँ यार यहाँ पे जल्दी से। वो तो अच्छा हुआ कि मतलब मैं थोड़ा ज़्यादा आ, आगे नहीं गया, नहीं तो ग्रेनी अभी तक तो मुझे मार भी डालती और अपने दो मौके चले जाते फिर। तो एक बार मतलब ग्रेनी चली जाए इधर से, उसके बाद में अपना बाकी काम करेंगे हम लोग। लेकिन काफ़ी काम तो अपना कंप्लीट हो चुका है वैसे यार। और अब मुझे लग रहा है कि मैं बोट से निकल ही जाऊँगा यार ग्रेनी और ग्रैंडपा के घर से। चलो तो यार दोस्तों थोड़ी देर यहाँ पे अभी मैं वेट कर लिया हूँ, लेकिन ग्रेनी या ग्रैंडपा दोनों में से कोई भी यहाँ पे नहीं आया है। तो मुझे लग रहा है कि दोनों में से यहाँ पे कोई भी नहीं आता है, वैसा पक्का नहीं है यार, मुझे भी पता नहीं है इतना। तो अभी वापस से ऊपर चल के देखते हैं, चुपचाप बिल्कुल धीरे धीरे चलेंगे ताकि ग्रेनी या ग्रैंडपा दोनों में से किसी को बिल्कुल भी पता नहीं चले। तो यहाँ तक आ गया हूँ, ग्रेनी नहीं है। और यहाँ पे भी देख लेता हूँ। ओके तो यार अभी ग्रेनी ग्रैंडपा दोनों ही नहीं है यहाँ पे निचले वाले फ्लोर में। तो ये देख लो ग्रेनी जा रही है और यहाँ पे स्पार्क प्लग भी मैंने उठा लिया है यार जल्दी से। और अब मैं लेकर जाता हूँ इसको नीचे। चलो तो यार दोस्तों अभी स्पार्क प्लग तो मैं ले आया हूँ यहाँ पे नीचे बोट तक और इसमें लगा देता हूँ मैं। चलो तो अभी अपना काम पूरा कंप्लीट हो चुका है, बोट की इसमें लगा देता हूँ। और यहाँ पे ग्रेनी मुझे ढूंढ रही है लेकिन उसे पता नहीं है कि मैं नीचे आ चुका हूँ। चलो तो हैंडल नीचे कर दिया और अब कुछ भी बाकी नहीं है। जल्दी से इंजन स्टार्ट करता हूँ मैं यार। ओके तो चलो यार अपनी बोट स्टार्ट हो चुकी है और मैं भागने में कामयाब हो चुका हूँ। तो ये देख लो ग्रेनी और ग्रैंडपा दोनों यहाँ पे आ चुके हैं और इनकी शक्लें देखो कि कैसी हो चुकी है शक्लें इनकी। दी एंड। तो चलो यार गेम प्ले ख़त्म हुआ। तो दोस्तों अगर आज का ये गेम प्ले आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, जिन भाई ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।